नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों देखिएगा, परफेक्ट टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, परफेक्ट चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तब पैसा बनता है। और आज आप देखेंगे तो ना केवल प्राइस सेक्शन में मोमेंटम देखने को मिला, बलरामपुर चीनी को देखिए जाके मोमेंटम आपको देखने को मिला, बल्कि मैंने आपको कल बताया था फर्स्ट ट्रेड बहुत ही जल्दी करिए और देन आफ्टर दैट एक शॉर्ट कवरिंग आपको मिलेगी, गैप डाउन मार्केट खुलेगा और उसके बाद आप देखेंगे सात मिनट में वो मोमेंटम आपको देखने को मिला है। तो ये टेलीग्राम पे कुछ भी मिस मत करिएगा, आज रात में अमेरिका से डेटा आना है जो आपको देखिएगा पूरी तरीके से टर्न अराउंड देखने को मिलेगा अमेरिका के बाजार में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिएगा अगर मिस नहीं करना चाहते हैं। अब सबसे इंटरेस्टिंग फैक्टर क्या आ रहा है, मैं आपको सारे क्लू पॉइंट बताऊंगा कि आज बाजार में ऐसा क्या हुआ। चूंकि आठ बजे अगर आप उठे होंगे तो आपको यही लग रहा होगा कि 50 पॉइंट गैप डाउन हम खुलने वाले हैं, बिल्कुल क्लियरिटी के साथ ये कंफर्म था। जब भी अचानक से नौ बजे, लेकिन ये पूरा सिनेरियो चेंज हो गया, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट तक की देखिएगा गिरावट आपको देखने को मिलने लगी एस जी Nifty में। तो जब भी ऐसा कभी हो तो करना क्या है आपको, आपको सबसे पहले ये जानना है। आप ये समझ लीजिए कहीं ना कहीं किसी ना किसी इकॉनमी में कुछ ना कुछ गड़बड़ हुआ है और उस वजह को पता करना है कि वो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कितनी ज़्यादा सीरियस है। और जब आप वो पता कर लेते हैं तो एज अ बिगिनर, अगर आप बिगिनर हैं तो इस वॉलेटिलिटी को अगर आप देखिएगा ऑब्जर्व नहीं कर सकते या फिर इस वॉलेटिलिटी को सहन नहीं कर सकते तो उस दिन ट्रेड ना करिए। सेकेंड थिंग, अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो आप राइट साइड पे होने चाहिए। राइट साइड पे कैसे होते हैं कि आज सुबह से पता चल गया था, फर्स्ट देखिएगा सात दस पंद्रह मिनट के बाद जो कॉल प्रीमियम थे तेजी से गले, लेकिन लास्ट हाफ में कॉल प्रीमियम बहुत तेजी से एग्रेसिव हुए। तो ये चीजें आपको विद टाइम पता चलती हैं जब आप लर्निंग एंड प्रैक्टिस करते हैं। लेकिन आज इस वीडियो की शुरुआत करूंगा मैं कि एक्चुअल में ऐसा क्या हुआ और क्या चीजें अनएक्सपेक्टेड हुई हैं। लाइक like, ऐसा कभी भी नहीं हुआ। आप जापान की बात करेंगे, जापान में इतना कंट्रोल्ड बैलेंस है इकॉनमी पे, इतना बैलेंस इकॉनमी आपने और अदर कोई देखी नहीं होगी। इसीलिए कहते हैं जापान की चीजें ही अलग है एकदम। तो आप देखेंगे जापान ने कुछ ऐसा किया कि वहां का बॉन्ड मार्केट पहली बार इतने सालों में, मतलब सालों में ऐसा कभी नहीं हुआ कि वहां का बॉन्ड मार्केट अचानक से जंप होके 40-50% तक पहुंच चुका था। तो इसी कारण देखिएगा अचानक से पैनिक आया, देखिए आप देख सकते हैं। और उसके बाद इनने डिफेंस की तरफ से एक बहुत बड़ा ऐलान किया है, जिससे एक और बड़ा पैनिक आने वाले दिनों के लिए आ चुका है बाजार पे, जो आपको पता होना चाहिए। क्योंकि आज जो हुआ इतनी वोलेटिलिटी को बहुत सारे लोग ऑब्जर्व नहीं कर पाए, और आगे जो होने वाला है तो उसके लिए भी पहले से प्रिपेयर्ड रहिए, वरना ये ना हो कि आपके, आपको अचानक से इंफॉर्मेशन मिली। तो आप देखेंगे the Bank of Japan jolt market in surprise change to yield curve policy. अचानक से सरप्राइज चेंज करा बैंक ऑफ जापान ने, और आप देखेंगे जहां का पर्टिकुलर बॉन्ड मार्केट एक, एकदम शांत रहता था, तो आप देखेंगे तो यहाँ पे पहली बार चेंज देखने को मिला है, वो भी बड़ा चेंज देखने को मिला है। और ये आप देख सकते हैं the Bank of Japan shocked market on the Tuesday with surprise tweak to its bond yield control. It's kind of, यानी पॉलिसी में इस तरीके का चेंज है, आप इस तरीके से समझिए सिंप्लीफाइड मैनर में कि वो एक तरीके से देखिएगा, अ, रेट हाइक जैसा है, एक्चुअल में ना किया जाए बट इस सिनेरियो में किया जाए जिसे रेट हाइक जैसा माने, ताकि बॉन्ड मार्केट को ज़्यादा स्ट्रेंथ मिले। और फिर उन्होंने जो रही कसर थी वो कैसे पूरी करी बॉन्ड मार्केट को जंप करने के लिए, तो वो भी आप जानिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उन्होंने बाद में कहा कि यहाँ पे जो पर्टिकुलर, अ, जो बॉन्ड मार्केट है, तो आप देखेंगे तो यहाँ पे उन्होंने परचेजिंग की बात कही है। देखिएगा, आप देखेंगे यहाँ पे the central bank kept its yield target unchanged and said it will sharply increase bond buying. तो अगर आपको पता है कि किसी देश की सरकार या फिर देखिएगा बैंक क्या करती है, बॉन्ड बाइंग करती है इतना तेजी से, तो आप समझ सकते हैं कि बॉन्ड मार्केट को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, इक्विटी मार्केट से पैसा निकाल के बॉन्ड मार्केट में आ जाता है। और अगर आप देखेंगे the sign the move was a fine turn, uh, tuning of existing ultra loose monetary policy rather than withdrawal of stimulus. तो आप समझ सकते हैं कि वहां की जो मॉनेटरी पॉलिसी है एकदम रिलैक्स है, यानी कि अगर आप देखेंगे तो आप सब देशों में समय देखिएगा आपको रेट हाइक और सब चीज़ें, बोरिंग कॉस्ट हाई और सब चीज़ें देखने को मिल रही हैं, बट जापान में ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे ये अनएक्सपेक्टेड चीज़ पहली बार हुई है जापान में, और जैसे ही हुई वैसे ही देखिएगा बॉन्ड मार्केट को तो सपोर्ट मिला, बट आफ्टर that वहां पे कैपिटल मार्केट में बड़ी गिरावट हो गई, जिससे अमेरिका पैनिक में आ गया, क्योंकि डेवलप नेशन है और ट्यूनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन देशों के बीच में ट्यूनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर देखिएगा कल के लिए दिक्कत क्या हो गई कि नॉर्थ कोरिया मानने वाला नहीं है, अब नॉर्थ कोरिया बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए बैठा हुआ है और वो रिस्पॉन्स के लिए तैयार है। प्रॉमिस एक्शन उन्होंने बोल दिया है। आप ये देखिएगा अल जजीरा में जाके देख सकते हैं, प्रॉमिस एक्शन बोला है। और क्यों बोला है? क्योंकि उन्होंने कहा है कि North Korea foreign minister calls Japan new 320 billion security strategy wrong and dangerous. और उन्होंने कहा हम प्रॉमिस करते हैं हम इसका रिस्पॉन्स देंगे। यानी कि नॉर्थ कोरिया को जवाब देने के लिए जापान ने अपनी डिफेंस स्ट्रैटेजी को बहुत ही बहुत ही बड़े फंडिंग के साथ डेवलप करने की बात कही है, 320 बिलियन डॉलर। आप समझ सकते हैं बहुत बड़ा अमाउंट होता है। और इसी पे एग्रेसिव होके नॉर्थ कोरिया को थोड़ा सा डर लगा है और उसने ये कहा है कि ये रॉन्ग है और ये डेंजरस है। और ये बोल कौन रहा है? ये फॉरेन मिनिस्टर बोल रहे हैं नॉर्थ कोरिया के। तो ये ना सोचिएगा कि कोई नॉर्मल इंसान बोल रहा है। North Korea has condemned Japan planned military buildup and pledge action against what it described as a Tokyo's wrong dangerous choice to bolster its defence sector. तो अगर आप देखेंगे स्टेटमेंट आज का है, शाम का है, और ये तब आया है जब देखिएगा जापान ने ये पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी क्या करी है, प्लान करी है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ से प्रॉब्लम अब बढ़ने वाली है, थ्रेट बढ़ने वाला है। और आपको पता है ये थ्रेट अगर बढ़ेगा तो ऑलरेडी देखिएगा मार्केट इन सब चीज़ों के लिए तैयार नहीं बैठा हुआ है। आपको भी पता है वो रेट हाइक को लेकर परेशान हो, फिर वो रिसेशन को लेकर परेशान हो, फिर वो देखिएगा रेट हाइक के नॉन नॉन स्टॉप बढ़ने को लेकर परेशान हो, ठीक है, और फिर वो अचानक से युद्ध को लेकर परेशान हो, फिर वो डिमांड के कंसर्न को लेकर परेशान हो। तो ऐसी अनएक्सपेक्टेड चीज़ें मार्केट को शॉक देती रहेंगी, तो इसके लिए प्रिपेयर्ड रहिए। ये इंफॉर्मेशन अचानक से शॉक देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से उसने कहा है कि मिसाइल टेस्ट रुकने का आप नाम नहीं लेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे चीज़ें अब और भी ज़्यादा एग्रेसिव होती दिखेंगी आपको नॉर्थ कोरिया के साइड से। तो ये एक पूरा जापान का सिनेरियो बनता जाएगा। और आज देखेंगे कि हुआ जैसे ही पॉलिसी आई वैसे देखिएगा क्या हुआ। आप देख सकते हैं वन डे में ये जंप देखने को मिला आपको, ये जंप देखने को मिला तो 60% तक का आपने देखा कि नहीं देखा, 10 ईयर बॉन्ड यील्ड जापान का हो गया था। और जैसे ही बॉन्ड मार्केट अप होता है तो आपको पता है कैपिटल मार्केट क्रैश होता है। तो ये देखिएगा वन वे फॉल देखने को मिला था जापान में। तो अभी प्रेशर बना हुआ है चूंकि अनसर्टेन ट्रेजेक्ट्री से देखिएगा इन्वेस्टर कॉन्फिडेंट नहीं ला पा रहा अपने आप में, तो इसीलिए वोलेटिलिटी कल भी रहेगी, प्रेशर भी कल रहेगा। फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.